हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे आपके किसी भी OnePlus के मोबाइल को system update यानी कि software update कर सकते हो। तो अगर आपको भी जानना है कि आप कैसे आपके OnePlus के मोबाइल को update करोगे तो चलिए आज के इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, तो अगर आपको भी आपके OnePlus के मोबाइल को update करना है तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपका जो मोबाइल है उसमें आपको सेटिंग के ऐप को ओपन कर देना है। अब जैसे आप आपके मोबाइल की सेटिंग के ऐप को ओपन करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, अभी आपको यहाँ पर बहुत सारी सेटिंग्स दिखाई दे रही होगी। तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से नीचे की तरफ जो है स्क्रॉल कर देना है। तो यहाँ पर आप जैसे नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन को ढूंढ लेना है जिसका नेम होगा अबाउट डिवाइस का। तो आप देख सकते हो यहाँ पर नीचे से फोर्थ वाला ऑप्शन है अबाउट डिवाइस वाला। आपको सिंपली इस अबाउट डिवाइस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे इस अबाउट डिवाइस वाले ऑप्शन पे तो आपको यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से ऑप्शंस दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपके फ़ोन की जो भी डिटेल्स होगी वो सारी की सारी दिखाई देगी। तो आपको क्या करना है, सबसे ऊपर की तरफ आना है। अब आपको सबसे ऊपर की तरफ एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा जो कि होगा ऑक्सीजन ओएस का। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ये वाला जो ऑक्सीजन ओएस वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है और आपके मोबाइल में नेट को भी ऑन रखना है। ओके, तो जैसे आप आपके मोबाइल को नेट से कनेक्ट करोगे तो आपका पर कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा। तो अभी देखो, अभी सबसे नीचे की तरफ आपको देखना है, यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है वर्जन अप टू डेट। इसका मतलब है कि अभी हमारा जो फ़ोन है वो पहले से ही अपडेटेड है। लेकिन अगर आपके फ़ोन में कोई भी update अवेलेबल होगा तो फिर आपको नीचे की तरफ दिखाई देगा कि ये वाला update अवेलेबल है और आपको update वाला ऑप्शन भी दिखाई देगा। तो आप जैसे update पे क्लिक करोगे तो वो जो update है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और कुछ देर में वो जो update है वो इंस्टॉल भी हो जाएगा। तो बहुत आसान है आपका फ़ोन को update करना, और अगर आपका फ़ोन पहले से अपडेटेड होगा तो फिर आपको दिखाई देगा version is up to date. Video देखने के लिए आपका धन्यवाद।